नमस्कार, आप देख रहे हैं JanbhawnaTimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। दुनिया भर में New Year को सेलिब्रेट करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। अलग-अलग धर्म समुदाय में नव वर्ष की मान्यताएं भी अलग हैं। पारसी धर्म में नव वर्ष को nowruz या nowruz के रूप में मनाया जाता है। nowruz का अर्थ होता है नया दिन। ये पारसी कैलेंडर का पहला दिन होता है। आज गूगल ने भी अपना खास डूडल बनाकर 21 मार्च को nowruz की शुभकामनाएं दी हैं। होली के आसपास वसंत ऋतु के आगमन और सर्दियों के अंत के प्रतीक के तौर पर nowruz का उत्सव मनाया जाता है। जिस तरह से होली का साल का आखिरी दिन होता है, तो वहीं पारसी समुदाय वसंत ऋतु के आगमन पर nowruz में नए साल का स्वागत किया जाता है। 21 मार्च को कई इस्लामिक देशों में nowruz को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये सर्दियों के अंत को दर्शाता है और दुनिया के करीब 300 मिलियन लोग इसे सेलिब्रेट करते हैं। गूगल ने अपने डूडल को वसंत के फूलों, ट्यूलिप, जलकुंभी, डैफोडिल्स और ऑर्किड के साथ सजाकर nowruz की शुभकामनाएं दी हैं। इसकी शुरुआत ईरान से हुई, मगर आज कई इस्लामिक देशों में इसे मनाया जाता है। इसकी शुरुआत करीब 3000 साल पहले हुई थी। इस समय ईरान में शाह जमशेद ने सिंहासन ग्रहण किया था। तभी से पारसी समुदाय के लोग nowruz मना रहे हैं। पारसी कैलेंडर और तारीख के अनुसार वसंत विषुव का दिन nowruz का दिन कहलाता है। पारसी मान्यताओं के अनुसार जब सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर चमकती हैं तो nowruz का त्योहार आता है। nowruz में पारसी समुदाय अग्नि को लेकर विशेष अनुष्ठान किया जाता है। पारसी समुदाय में अग्नि को बहुत महत्व दिया जाता है। परिवार में सुख समृद्धि लाने के लिए पारसी समाज इस दिन जरथुस्त्र की तस्वीर, मोमबत्ती, कांच, सुगंधित अगरबत्ती, शक्कर, सिक्के जैसी पवित्र चीजें एक जगह पर रखते हैं और पूरा परिवार मिलकर प्रार्थना करता है। इस मौके पर पवित्र अग्नि में चंदन की लकड़ी चढ़ाने की भी परंपरा है। उसके बाद पारसी लोग एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं। नमस्कार।